नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है cricket line guru चैनल के प्री मैच एनालिसिस में। वेल दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि इस वक्त न्यूजीलैंड की टीम इंग्लैंड के दौरे पर है, जहां उन्हें चार मैचों की टी ट्वेंटी I series साथ ही साथ चार मैचों की ओ डी आई सीरीज खेलनी है, जिसमें से टी ट्वेंटी I series की शुरुआत तीस अगस्त से शुरू हो चुकी है और दो मुकाबले अभी तक खेले जा चुके हैं, जिसमें दोनों ही मुकाबलों में इंग्लैंड की टीम ने शानदार जीत दर्ज की है। पहले मुकाबले में इंग्लैंड ने सात विकेट से ही मुकाबला जीता था, तो वहीं second T twenty I match को पचानवे रन से इंग्लैंड ने अपने नाम किया था। वैसे में दोस्तों दो मैचों में जीत के साथ इंग्लैंड की टीम इस सीरीज में बढ़त तो बना चुकी है, लेकिन अगर वो ये सीरीज जीतना चाहते हैं तो तीसरा टी ट्वेंटी I match भी जीतना जरूरी है। तो ऐसे में दोस्तों इंग्लैंड वर्सेस न्यूजीलैंड के बीच third T twenty I match को लेकर आज हम चर्चा करेंगे हमारे इस वीडियो में। ये मुकाबला third T twenty I match जो है वो तीन सितंबर यानी कि संडे के दिन शाम सात बजे खेला जाएगा। देखिए दोनों टीमों के बीच ये मुकाबला एडवेस्टन बर्मिंघम में खेला जाएगा। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों वेन्यू एनालिसिस के साथ। तो एडवेस्टन बर्मिंघम में दोस्तों छह मुकाबले खेले गए हैं, जिसमें से फर्स्ट बैटिंग करते हुए टीम ने छह मुकाबले अपने नाम किए हैं, यानी कि सेकंड बैटिंग करते हुए टीम के हाथ एक भी मुकाबला नहीं लगा है। फर्स्ट बैटिंग का एवरेज स्कोर रहा है एक सौ सत्तर का, हाईएस्ट स्कोर बनाया है इंग्लैंड की टीम ने दो सौ इक्कीस का, तो वहीं लोएस्ट स्कोर भी रहा है इंग्लैंड की टीम के नाम एक सौ अठारह का। स्कोरिंग पैटर्न की अगर बात करें तो स्कोर बिलो एक सौ पचास रहा है one time, score between one fifty and one sixty nine रहा है two times, score between one seventy and one eighty nine रहा है टू टाइम्स, तो वहीं स्कोर अबव एक सौ नब्बे रहा है वन टाइम। तो ये तो हो गई दोस्तों pitch report की बात। head-to-head comparison की बात करें, यानी कि यहाँ पर देखा जाए कि इंग्लैंड और न्यूजीलैंड की टीम में से आखिर किसका पलड़ा भारी है, कौन किस पर भारी अभी तक पड़ते आया है, तो यहाँ पर पच्चीस मैचेस खेले गए हैं इंग्लैंड और न्यूजीलैंड के बीच में, जिसमें से एक मुकाबले का कोई भी रिजल्ट नहीं निकला था। तो वहीं इंग्लैंड के नाम रहे हैं सोलह मुकाबले और न्यूजीलैंड की टीम ने आठ मैचेस में जीत दर्ज की है इंग्लैंड के खिलाफ। ऐसे में यहाँ पर इंग्लैंड भारी पड़ती हुई दिखाई दे रही है न्यूजीलैंड की टीम पर। हालांकि दो मुकाबले जो पिछले थे वो भी इंग्लैंड ने अपने नाम किए थे, तो यहाँ पर भी इंग्लैंड की टीम तीसरे मुकाबले को अपने नाम कर इस सीरीज को जीतने के लिए आगे बढ़त बनाना जरूर चाहेगी। तो ऐसे में जो टीम के कप्तान है जॉस बटलर, वो किन ग्यारह खिलाड़ियों को मौका देंगे इंग्लैंड की playing 11 में, इसके बारे में आपको बताते हैं। तो यहाँ पर जो खिलाड़ी शामिल रह सकते हैं वो हैं Jonny Bairstow, Will Jacks, David Malan, Harry Brook, Liam Livingstone, Jos Buttler, Moeen Ali, Sam Curran, Adil Rashid, Brydon Carse, Gus Atkinson या फिर ल्यूक वुड। ये दो खिलाड़ी होंगे जिनमें से किसी एक को यहाँ पर playing 11 में जॉस बटलर जगह देंगे। वेल, आपके हिसाब से किस खिलाड़ी को जगह मिलनी चाहिए, आप भी अपना जवाब नीचे कमेंट सेक्शन में हमारे साथ जरूर शेयर करें। अब बात करते हैं इंग्लैंड के उन खिलाड़ियों के बारे में जो कि अभी तक दो मुकाबलों में शानदार प्रदर्शन करते हुए इस सीरीज में अपनी टीम की मदद कर रहे हैं जीत के लिए। तो यहाँ पर जो पहला नाम है बल्लेबाजों की लिस्ट में वो है Will Jacks, जिन्होंने दो मुकाबले खेलते हुए इकतालीस रन बनाए हैं। हैरी ब्रूक की अगर बात करें तो हैरी ब्रूक का शानदार बल्ला इस सीरीज में हमें अभी तक देखने को मिला है। दो मैचेस में उन्होंने एक सौ दस रन स्कोर किए हैं। जॉनी बेयरस्टो ने दो मैचेस खेलते हुए नब्बे रन बनाए हैं। तो वहीं अगर बॉलिंग ऑर्डर की बात की जाए तो ब्रेंडन कार्स ने दोस्तों दो मैचेस में चार विकेट अपने नाम किए हैं। वेल जैसा कि अभी हमने आपको playing 11 के दौरान बताया कि गस एटकिंसन या फिर ल्यूक वुड, इनमें से कोई एक खिलाड़ी होगा जिसे जगह मिलेगी playing 11 में। तो ऐसे में अगर दोनों के स्टैट्स पर नजर डाली जाए तो गस एटकिंसन ने second T twenty I match में न्यूजीलैंड के खिलाफ शानदार गेंदबाजी करते हुए चार विकेट चटकाए थे। तो वहीं ल्यूक वुड के अगर प्रदर्शन की बात की जाए तो first T twenty I match में वो खेलते हुए नजर आए थे और तीन विकेट उन्होंने अपनी गेंदबाजी के दौरान लिए थे न्यूजीलैंड के खिलाफ। तो ऐसा रहा है दोनों ही खिलाड़ियों का प्रदर्शन। अब किस खिलाड़ी को मिलेगी तीसरे टी ट्वेंटी I match में जगह, ये देखना दिलचस्प रहने वाला है। अब बात आ जाती है न्यूजीलैंड की टीम की, क्योंकि दोस्तों न्यूजीलैंड की टीम अभी तक एक भी टी ट्वेंटी I match जीतने में कामयाब नहीं हुई है और अगर वो तीसरा टी ट्वेंटी I match भी हार जाती है तो ऐसे में ये सीरीज उनके हाथ से निकल जाएगी। तो यहाँ पर जो टीम के कप्तान है टिम साउदी, वो बिल्कुल नहीं चाहेंगे कि तीसरा टी ट्वेंटी I match भी उनके हाथ से निकले। तो ऐसे में किन ग्यारह खिलाड़ियों को वो मौका देना चाहेंगे अपनी playing 11 में, इसके बारे में आपको बता देते हैं। तो यहाँ पर शामिल रह सकते हैं Finn Allen, Devon Conway, Tim Seifert, Glenn Phillips, Mark Chapman, Daryl Mitchell, Mitchell Santner, Adam Milne, Ish Sodhi, Tim Southee और लॉकी फर्ग्यूसन। तो ये ग्यारह खिलाड़ी हमें दिखाई दे सकते हैं इंग्लैंड के खिलाफ भिड़ते हुए। अब बात करें न्यूजीलैंड के key Players की, तो ग्लेन फिलिप्स हैं जिन्होंने तिरसठ रन बनाए हैं टू मैचेस खेलते हुए। टिम सेफर्ट ने दोस्तों दो मुकाबलों में अड़तालीस रन बनाए हैं। इनके अलावा फिन एलन है जिन्होंने दो मुकाबलों में चौबीस रन स्कोर किए हैं। गेंदबाजी पर नजर डाली जाए तो ईश सोधी ने तीन विकेट निकाले हैं दो मुकाबले खेलते हुए और आखिरी नाम है टिम साउदी का जिन्होंने दो मैचेस में दो ही विकेट अपने नाम किए हैं। तो ये हो गए दोस्तों न्यूजीलैंड के key Players. अब फाइनली बात कर लेते हैं कंक्लूजन की। तो ये जो मैच है दोनों टीम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर यहाँ पर इंग्लैंड की टीम जीती है तो वो सीरीज में अपनी जीत पक्की कर लेगी तीसरे टी ट्वेंटी I match को जीतकर। लेकिन यहाँ पर अगर न्यूजीलैंड की टीम जीती है तो यहाँ इंग्लैंड की टीम के लिए थोड़ा सा खतरा बढ़ता हुआ नजर आ सकता है। तो ऐसे में दोस्तों कौन सी टीम जीतेगी, तो हेड टू हेड कंपैरिजन पर जैसा हम देख सकते हैं कि इंग्लैंड की टीम यहाँ स्ट्रॉन्ग नजर आ रही है, तो डेफिनेटली यहाँ इंग्लैंड की टीम एक बार फिर से न्यूजीलैंड को मात देने में कामयाब हो सकती है और इस मुकाबले को जीत सकती है। लेकिन यहाँ पर अगर पिच की बात की जाए तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि फर्स्ट बैटिंग करते हुए छह मुकाबले यहाँ जीते गए हैं, तो डेफिनेटली जो टीम यहाँ टॉस जीतेगी वो टीम यहाँ मुकाबला जीतती हुई हमें नजर आ सकती है, यानी कि फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम इस मुकाबले को अपने नाम कर सकती है। वह आपके हिसाब से कौन सी team third T twenty I match में जीत दर्ज कर अपना जीत का परचम लहराएगी, क्या लगता है आपको? नीचे कमेंट सेक्शन में अपना जवाब हमारे साथ जरूर शेयर करें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, अगली वीडियो में आपसे होगी फिर मुलाकात। तब तक के लिए आप देखते रहिए cricket line Guru. So stay tuned and keep watching.